studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, studyiq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। आज आपको बताएंगे एक ऐसे केस के बारे में जो आपके लिए जानना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है और भारत के इतिहास में एक केस ऐसा है वो जो पहली बार हुआ था। ये केस है ISRO स्पाइंग केस। वो केस जब सीआईए ने, अमेरिका की खुफिया एजेंसी ने भारत को टारगेट करने के लिए, भारत की ISRO को टारगेट करने के लिए एक साइंटिस्ट को मोहरा बनाया था। कैसे एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साइंटिस्ट को 50 दिनों तक करीबन जेल में रहना पड़ा एक कॉन्स्पिरेसी के चलते, और वो अपने ही देश में उन्हें इंसाफ मिलने में करीबन 20 साल से ज़्यादा लग गए। ये वो केस जिसमें उस शख्स को, उस साइंटिस्ट को स्टेट गवर्नमेंट ने आरोपी बनाया और सेंट्रल गवर्नमेंट ने उन्हें पद्म भूषण से नवाजा। ये वो केस जिसमें करीबन 18 पुलिस ऑफिसर्स को उनके खिलाफ मामला दर्ज हुआ, गिरफ्तार किया गया। साथ ही साथ में ये आपको आज पता चलने वाला है कि कैसे भारत का जो चांद तक पहुंचने का सफ़र था उसको अमेरिका ने एक कॉन्स्पिरेसी के तहत 15 सालों तक डिले किया। 15 सालों तक उसको देरी हुई हमें इस पूरे हमारे सफ़र में चांद तक पहुंचने के। ये सब कुछ आज आपको बताने वाले हैं। साथ ही साथ में ये जो केस है ये आपके UPSC सीएससी के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं इस केस के अंदर जुडिशियल रिफॉर्म्स के बारे में। साथ ही साथ में आपको जो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, एमटीसीआर है, इसके बारे में पता चलेगा। क्रायोजेनिक इंजन को बनाने का जो सिलसिला शुरू हुआ था उसके बारे में आपको यहाँ पे जानकारी मिलेगी। स्पेस टेक के बारे में जानकारी मिलेगी और साथ ही साथ आपको यहाँ पे human rights commission, national human rights commission NHRC के बारे में भी यहाँ पे इसको डिटेल में मेंशन मिल जाएगा। तो ये आपके लिए, आप इस केस का एग्जाम्पल भी आगे अपने मेंस को लिखने के लिए भी वहाँ पे भी दे सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के इस केस की, जिसमें ये जो साइंटिस्ट जिनके बारे में बात कर रहे हैं वो साइंटिस्ट थे nambi narayanan, और ये केस है ISRO स्पाइंग केस। तो शुरुआत होती है साल 1941 से। 12 दिसंबर 1941 को तमिलनाडु के नागरकोइल में nambi narayanan का जन्म होता है। देश के एक बड़े वैज्ञानिक इस दिन जन्मे थे। शुरुआती पढ़ाई उनकी नागरकोइल से ही हुई और इसके बाद में इन्होंने बीटेक करने के लिए मदुरई के त्यागराजर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में इन्होंने बीटेक वहाँ से अपना किया। इसके साथ ही अब कॉलेज जब ख़त्म हुआ तो 1966 से nambi narayanan ने केरला के अंदर ही तिरुवनंतपुरम में 3 साल पहले 1963 में ही जो बनाई, बनाई गई थी ISRO के द्वारा Thumba equatorial rocket launching station, वहाँ पे एज अ टेक्निकल असिस्टेंट के तौर पर काम करना शुरू कर दिया। 3 साल ये यहाँ पे काम करते हैं और इस बीच में इनके जो सीनियर्स थे वो भी देखते थे कि क्योंकि इतने ज़्यादा शार्प और इतने ज़्यादा ब्रिलियंट माइंड के ये इंसान थे कि भारत सरकार ने उस समय पे इन्हें 3 साल के बाद में 1969 में 69 में इनको भेजा यूएस अपने खर्चे पर मास्टर्स प्रोग्राम के लिए। ये वहाँ पे जाते हैं प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में, यूएस में, और प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में यहाँ पे इन्होंने केमिकल रॉकेट प्रोपल्शन के ऊपर अपना मास्टर प्रोग्राम कंप्लीट किया। अब क्योंकि यहाँ पे ये वो समय था कि जब भारत के अंदर ज़्यादातर जो भारत की जो रॉकेटरी थी वो सॉलिड प्रोपल्शन के ऊपर निर्भर थी एक तरह से, और यहाँ पे nambi narayanan जो थे वो यूएस से अब यहाँ पे लिक्विड प्रोपल्शंस में अपना जो एक्सपर्टीज़ थी वो लेकर भारत वापस आ रहे थे। ये भारत वापस आते हैं, उसके बाद ISRO के साथ काम करना शुरू करते हैं।
काम करना इनका ISRO के साथ जारी रहा। आप ये देखिए कि नाइनटीन सेवेंटीज़ का ये दौर था और नाइनटीन सेवेंटीज़ में नंबी ने ISRO के साथ में काम करते हुए ये समझ चुके थे वो कि फ्यूचर जो है भारत के सिविलियन स्पेस प्रोग्राम्स का, ये जो फ्यूचर है वो लिक्विड फ्यूल्ड इंजन्स का है, उसमें लिक्विड फ्यूल्ड इंजन्स की ज़रूरत पड़ेगी और इसी के साथ में उन्होंने नाइनटीन सेवेंटीज़ से ही इस चीज़ पे काम करना शुरू कर दिया था। नाइनटीन नाइंटी थ्री आते आते nambi narayanan isro के अंदर इंडियन रॉकेटरी पर तेज़ी से काम कर रहे थे। ये वो समय था जब भारत, जब ISRO P S L V polar satellite launch vehicle बना चुका था और अब बारी थी जी एस एल वी बनाने की। जी एस एल वी बनाने के लिए क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाना था और ये जो टेक्नोलॉजी थी ये इसलिए ज़रूरी थी क्योंकि जी एस एल वी को स्पेस में और गहराई तक भेजने के लिए और दूर तक भेजने के लिए, साथ ही साथ में वो अपने साथ में कई सारे जो हैवी सैटेलाइट्स होंगे उनको ले जा सके, इसके लिए जिस पावर की ज़रूरत थी वो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी से ही मिल सकती थी। इसके लिए यहाँ पे भारत ने उस समय पर रशिया की, रशियन कॉमर्शियल जो स्पेस एजेंसी है ग्लेव कॉस्मोस, उसके साथ में एक डील की। ये डील की जाती है क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी की, लेकिन इसकी भनक लग जाती है अमेरिका को। अमेरिका को, यूएस को जब इसकी भनक लगी तो यूएस ने क्या किया कि मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम जो एम टी सी आर है, इसके तहत यहाँ पे ये कह दिया कि भारत जो है वो ऐसी टेक्नोलॉजी बना ही नहीं सकता है अभी, और रशिया की ये जो डील थी भारत के साथ में यहाँ पे कैंसिल हो जाती है, ये यहाँ पे रुक जाती है। भारत ने इसके बाद में खुद से आत्मनिर्भर होके खुद से ये टेक्नोलॉजी जो थी क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी, इसको बनाना शुरू किया। अब ये टेक्नोलॉजी यहाँ पे बनाना भारत जब खुद से शुरू कर रहा था, और ये बात यहाँ से साफ हो चुकी थी एक तरह से कि यूएस जो था, जो अमेरिका था, वो चाहता ही नहीं था कभी शुरुआत से ही कि ये भारत जो है, भारत कभी स्पेस सेक्टर में ग्रो करे। तो यहाँ पे क्या होता है कि ISRO ने अब जब खुद से ये टेक्नोलॉजी बनाना शुरू किया तो इसके अंदर, ISRO के अंदर एक क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का डिवीज़न बनाया जाता है और उसके हेड बनाए जाते हैं nambi narayanan, वही साइंटिस्ट जो यूएस से जाके वहाँ से अपना लिक्विड प्रोपल्शन में पूरा एक तरह से एक्सपर्टीज़ वहाँ की लेके आए थे। ये वही समय था कि जब यूएस को इस बात की जब पता चलता है, जब भनक पड़ती है कि भारत ने खुद से वहाँ पे ISRO के अंदर कुछ साइंटिस्ट हैं जिन्होंने खुद से इस पे काम करना शुरू कर दिया क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी के ऊपर। यहाँ से यूएस की जो खुफिया एजेंसी है सीआईए, उसने अपना ये काम शुरू कर दिया था कि किस तरह से प्लान करना शुरू कर दिया था एक तरह से कि किस तरह से भारत का ये जो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी का पूरा प्रोग्राम है इसको फेल किया जाए, इसको ख़त्म किया जाए, रोका जाए। यहाँ पे एक प्लान बनाया जाता है सीआईए के उस समय जो इंडिया में स्टेशन चीफ थे उनके द्वारा। और दुख की बात ये थी कि इस प्लान के अंदर जो यूएस की सीआईए ने बनाया था, इस प्लान के अंदर भारत की भी खुफिया एजेंसीज के ऑफिसर्स को लिया गया था, सीनियर पुलिस ऑफिसर्स को लिया गया था। ये सबसे बड़ी इसमें दुख की बात थी कि ये जो प्लान बनाया गया उसमें भारत के भी लोग शामिल थे। दोस्तों, इस एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं, आपका सपना इस एग्जाम को क्रैक करना, ias बनना, यहाँ पे भारत का best affordable education platform studyiq आपके लेकर आया एक programme P two I prelims to interviews program का नाम है। यहाँ पे आपको प्रीलिम्स से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। आपको हिंदी, इंग्लिश, इंग्लिश तीनों भाषाएं बैचेज मिल जाते हैं।
हैंड रिटन नोट्स मिल जाते हैं, मॉर्निंग बैच है, इवनिंग बैच है। अपनी सहूलियत के हिसाब से आप इनमें से एक बैच चूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको P2I का लिंक मिल जाएगा, कई सारे और भी बैचेस के लिंक मिल जाएंगे। और जब आप इस बैच को चूज़ करेंगे P2I को, तो यहाँ पे जो आपको स्क्रीन पे कोड दिख रहा है वीजे लाइव, आपको इस कोड को लगाना है और ये जो सत्तर हज़ार का कोर्स है वो आपको twenty nine thousand nine hundred ninety nine में मिल जाता है। आप यहाँ पे एक बड़ा सा डिस्काउंट तो लेंगे ही, साथ ही अपनी जो तैयारी है उसको बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएंगे। आपका जो लक्ष्य है ias बनने का, UPSC सीएसई क्लियर करने का, आप उस लक्ष्य के एक कदम उसकी तरफ अपना आगे बढ़ाएंगे। तो जल्दी से जल्दी अपना कोर्स सेलेक्ट कीजिए, इस कोड को लगाइए और अपनी तैयारी को मजबूत बनाइए। धन्यवाद। तो आगे बढ़ते हैं अपने एपिसोड में। हमने पहले भी आपको बताया है कि किस तरह से अमेरिका की खुफिया एजेंसी सीआईए ने भारत की खुफिया एजेंसी आरएडब्ल्यू के अंदर, भारत सरकार के अंदर अपनी घुसपैठ करने की कोशिश की है, खुफिया एजेंसी के ऑफिसर्स को हनी ट्रैप में फंसाया है। आज आपको पता चलने वाला है कि ISRO के अंदर कैसे एक पूरा कॉन्स्पिरेसी रची गई थी भारत के जो भारत का स्पेस प्रोग्राम था उसको डिले करने के लिए अमेरिका ने किस तरह से, किस हद तक अमेरिका गिरा था, ये सब आज आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। हुआ क्या था, ये प्लान क्या था, अब आप ये सुनिए। 20 अक्टूबर 1994 को तिरुवनंतपुरम में, केरला के तिरुवनंतपुरम में होटल सम्राट के अंदर केरला पुलिस जाके एक महिला को गिरफ्तार करती है। वहाँ से एक महिला को पकड़ा जाता है। एक मालदीव्स की रहने वाली महिला थी जो कि भारत आई हुई थी, नाम था मरियम राशिदा। मरियम राशिदा होटल सम्राट में अपनी एक दोस्त के साथ में थी, फौजिया हसन। इन दोनों को केरला पुलिस के इंस्पेक्टर विजन आ, पुलिस स्टेशन लाते हैं और यहाँ पे आके इनको बोला जाता है कि आपके ऊपर केस दर्ज किया जा रहा है फॉरेनर्स एक्ट 1946 के सेक्शन 14 के तहत और फॉरेनर्स ऑर्डर 1948 के सेक्शन 7 के तहत। क्या केस ऑर्डर जो रजिस्टर किया जा रहा है आपके खिलाफ, चार्जेस ये लगाए जा रहे हैं कि आप ओवर स्टे कर रहे हैं भारत के अंदर। यहाँ पे जो मरियम रशीदा थी उसने ये बताया कि वो भारत आती रहती है और वो इस समय इसलिए उसका ओवर स्टे हो रहा है, जो थोड़ा सा उसको डिले हुआ है जाने के लिए, क्योंकि उसकी जो एक उसका जेन्युइन रीज़न था कि उसकी जो मालदीव्स के लिए फ़्लाइट थी वो कुछ टाइम के लिए सस्पेंड हो चुकी है। साथ ही साथ में वो यहाँ पे आई हुई थी क्योंकि जो उसकी दोस्त है फौजिया हसन, उसकी बेटी का केरला में यहाँ पे एडमिशन कराना था, इसके लिए वो यहाँ पे आई हुई थी। वो पहले ही भारत आती रहती है, लेकिन फिर भी आनन फानन में इंस्पेक्टर विजयन ने केस दर्ज कर दिया मरियम रशीदा के खिलाफ। इसके बाद पूछताछ की जाती है और इसके बाद में केरला पुलिस ने एक अपना, कहा जाए कि बयान, बहुत ही जल्दबाजी में एक बयान जारी किया और ये बताया कि पूछताछ में ये पता चला है कि मरियम रशीदा ISRO के कुछ साइंटिस्ट के संपर्क में है और ये वो साइंटिस्ट हैं जो कि यहाँ से जो इन्फॉर्मेशन है ISRO की, सीक्रेट इन्फॉर्मेशन, डॉक्यूमेंट्स, ड्राइंग्स, ये सब मरियम रशीदा के थ्रू पाकिस्तान भेज रहे हैं। यहाँ से ये बड़ा बयान जब आता है, इसके बाद में इसी के अगले महीने, मतलब आप ये देखिए करीबन पंद्रह दिन बाद ही एक और बड़ा एक तरह से झटका दिया।
केरला पुलिस ने। कुछ इस तरह की चीज़ की गई जो बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के, बिना किसी ठोस सबूत के ये किया गया था। कुछ ऐसा चीज़ किया गया था, वो ये था कि पुलिस ने एक केस रजिस्टर कर दिया ISRO के दो बहुत बड़े साइंटिस्ट के ऊपर। एक थे डी शशि कुमारन और दूसरे थे nambi narayanan. ये दोनों ही उस समय क्रायोजेनिक इंजन के ऊपर काम कर रहे थे, टेक्नोलॉजी के ऊपर भारत के अंदर ISRO में। और nambi narayanan तो उस समय ISRO के अंदर क्रायोजेनिक डिवीज़न के हेड हुआ करते थे, इंचार्ज हुआ करते थे। इन दोनों बड़े साइंटिस्ट के ऊपर केस रजिस्टर कर देती है केरला पुलिस। और इसी के साथ में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत यहाँ पे जो रशिया की जो स्पेस एजेंसी थी, कॉमर्शियल स्पेस एजेंसी ग्लेव कॉस्मोस, ग्लेव कॉस्मोस के इंडियन रिप्रेजेंटेटिव, इंडिया में जो रिप्रेजेंटेटिव थे उसके चंद्रशेखर, उनके खिलाफ मरियम रशीदा की जो दोस्त उसके साथ में थी फौजिया, उसके खिलाफ, और साथ में एक बेंगलोर के लेबर कॉन्ट्रैक्टर एस के शर्मा के खिलाफ यहाँ पे केरला पुलिस ने केस रजिस्टर कर दिया इस पूरे ISRO स्पाइंग केस के अंदर। मामला यहाँ पे रजिस्टर कर दिया, इनको भी इसमें समेट लिया। शुरुआत में इसकी पूरी जो जांच थी वो जो इंस्पेक्टर एस विजयन थे वो कर रहे थे, लेकिन जैसे ही इन बड़े साइंटिस्ट का नाम, दोनों का nambi narayanan और शशि कुमारन का नाम सामने आता है, इनको इसमें इन्वॉल्व किया जाता है इस पूरे कॉन्स्पिरेसी में एक तरह से। यहाँ पे केरला के आईपीएस ऑफिसर सिबी मैथ्यू ये अपनी एक टीम बनाते हैं और स्पेशल टीम ने इनकी 30 नवंबर को nambi narayanan को अरेस्ट कर लिया। nambi narayanan को अरेस्ट करने के बाद में यहाँ पे इन्हों, इन्होंने जो एक तरह से कहा जाए कि कॉन्स्पिरेसी केस उनके ऊपर लगाया था, इल्ज़ाम जो था, आरोप था, वो यही लगाया था कि nambi narayanan और शशि कुमारन ये दोनों ही ISRO के विकास इंजन की जितनी भी ड्राइंग्स हैं, जितने सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स हैं ISRO के, क्रायोजेनिक इंजन की टेक्नोलॉजी के रिलेटेड जो भारत के डॉक्यूमेंट्स हैं, ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स मरियम राशिदा के थ्रू पाकिस्तान और बाकी देशों में भेज रहे हैं, स्पेसिफिकली पाकिस्तान में भेज रहे हैं। साथ ही साथ में ये बताया कि पाकिस्तान और आईएसआई की तरफ से इन लोगों को लाखों यूएस डॉलर दिए गए हैं। ये सारे आरोप लगातार पुलिस ने यहाँ पे इन बड़े साइंटिस्ट के ऊपर लगा दिए। रशिया की जो स्पेस एजेंसी के जो इंडियन रिप्रेजेंटेटिव थे चंद्रशेखर, उनके साथ में एक और नाम कनेक्ट किया गया यहाँ पे केरला पुलिस के द्वारा। ये नाम था आईपीएस रमन श्रीवास्तव का। आईपीएस रमन श्रीवास्तव का नाम केरला पुलिस ने इस तरह से ऐड किया, ये बताया कि चंद्रशेखर के साथ मिलकर आईपीएस रमन श्रीवास्तव बैंगलोर के एरोनॉटिकल डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट से जो सीक्रेट इन्फॉर्मेशन थी उसको पास ऑन कर रहे थे, उसको वहाँ से लीक कर रहे थे। चंद्रशेखर के साथ में ये जो इनका जो नाम आया आईपीएस रमन श्रीवास्तव का, इनका नाम क्यों आया ये अभी आपको आगे पता चलने वाला है, इसमें ये आपको बताने वाले हैं। ये सारे आरोप केरला पुलिस ने यहाँ पे लगाए, केस रजिस्टर किए। अब इस केस में आईबी का इन्वॉल्वमेंट होता है। इंटेलिजेंस ब्यूरो के कुछ ऑफिसर केरला पुलिस के साथ में काम करना शुरू कर देते हैं और इसके साथ ही पूछताछ करना शुरू करते हैं इन साइंटिस्ट से। इनसे पूछताछ की जाती है। इसमें केरला के जो उस समय आईबी के एडिशनल डायरेक्टर थे आईपीएस ऑफिसर आरबी श्रीकुमार, वो भी शामिल थे। nambi narayanan से पूछताछ की गई और बताया जाता है कि उन्हें उस पूछताछ में, उस इंटरोगेशन में थर्ड डिग्री तक दिया गया, उन्हें टॉर्चर भी किया गया।
ये सारी पूछताछ चलती है और केरला पुलिस और इंटेलिजेंस ब्यूरो के वो ऑफिसर्स एक सेम पेज पर थे, जो सेम बात पर एग्री कर रहे थे। ये बता रहे थे कि मरियम रशीदा ने जो कन्फेस किया है, जो स्टेटमेंट दिया उसमें उसने कहा है कि ISRO के ये दोनों साइंटिस्ट सारी सीक्रेट इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान तक और बाकी कंट्रीज़ तक यहाँ से लीक कर रहे थे, पहुँचा रहे थे। इस स्पाइंग केस के अंदर आप ये देखिए कि आईपीएस रमन श्रीवास्तव का नाम कैसे आया, रमन श्रीवास्तव को किस तरह से इन्वॉल्व किया गया, इसके पीछे बहुत ही ज़्यादा पॉलिटिकली एक मोटिवेटेड एक पूरा कॉन्स्पिरेसी दिखती है। बात यह थी कि केरला के जो सीएम थे उस समय के करुणाकरण, उनके बहुत ही ज़्यादा क्लोज थे आईपीएस रमन श्रीवास्तव। करुणाकरण हमेशा से ही, शुरुआत से ही, जब से ये केस शुरू हुआ था, जब से Nambi Narayanan को अरेस्ट किया गया था, वो शुरुआत से ही ये कह रहे थे कि ये बात, ये सही बात नहीं है कि इस तरह से एक इतने बड़े साइंटिस्ट को अरेस्ट कर लिया गया है बिना सबूतों के। लेकिन इंटरनल पॉलिटिक्स इस तरह की थी उस समय पे, और इंटरनेशनल जो कॉन्स्पिरेसी बनाई गई थी अमेरिका की खुफिया एजेंसी सीआईए के द्वारा, वो इस तरह की थी कि इसके चलते यहाँ पे इनको अरेस्ट भी कर लिया गया और इसके साथ में आईपीएस रमन श्रीवास्तव का भी नाम इसमें जबरन डाल दिया गया। ये भी बताया जाता है कि जो आईपीएस सिबी मैथ्यू थे उनके साथ में रमन श्रीवास्तव का जो संबंध थे, क्योंकि दोनों ही आईपीएस ऑफिसर थे, इनके जो संबंध थे वो भी सही नहीं थे, और इन्हीं सब के चलते रमन श्रीवास्तव को इसमें एड ऑन किया गया, इस पूरे मामले में इन्वॉल्व किया गया है। के करुणाकरण के लिए, सीएम के लिए इतना ज़्यादा पॉलिटिकल प्रेशर उनके ऊपर आ चुका था, क्योंकि मामला जो था वो केरला हाईकोर्ट में पहुंच चुका था, वहाँ पे सवाल उठ रहे थे। पॉलिटिकल प्रेशर इस तरह का था पार्टी की तरफ से कि के करुणाकरण को यहाँ पे अपने सीएम पद से इस्तीफा देना पड़ता है। सीएम ने यहाँ पे इस्तीफा दिया, मामला केरला हाईकोर्ट में चल रहा था और करीब 50 दिनों तक इस बीच में Nambi Narayanan को, एक इतने बड़े साइंटिस्ट को, एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट को यहाँ पे 50 दिनों तक जेल में रहना पड़ता है। तो देश के इतने बड़े साइंटिस्ट को, Nambi Narayanan को उस समय 50 दिनों तक करीबन जेल में रहना पड़ा, उन्हें टॉर्चर किया गया, उनको थर्ड डिग्री दी गई। लेकिन इसके बाद अब यहाँ पे एक बड़ा मोड़ आता है इस केस के अंदर, जब इस केस की इन्वेस्टिगेशन के लिए दिया जाता है ये पूरा केस सीबीआई को। सीबीआई को एक केस दिया गया और सीबीआई ने अपनी पूरी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद, सारी चीज़ों को देखने के बाद कि इस तरह की तो कोई सबूत ही नहीं है, इस तरह की कोई चीज़ें हुई नहीं है, ये एक तरह की कॉन्स्पिरेसी है। यहाँ पे सीबीआई ने अपनी मई 1996 में एक 104 पन्नों की 104, 104 पेजेस की एक एर्नाकुलम में चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने अपनी रिपोर्ट पेश की। सीबीआई ने अपनी रिपोर्ट में साफ तौर पर यह बता दिया था कि जो एविडेंसेस बताए गए हैं कि जासूसी करने का जिस तरह के इन पे, इन दोनों साइंटिस्ट के ऊपर आरोप लगे, इन लोगों को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में फंसाया गया एक तरह से, यहाँ पे ये जो सारे के सारे आरोप हैं साइंटिस्ट के ऊपर, ये प्रूव नहीं हुए हैं और ये गलत है। आईपीएस सिबी मैथ्यू ने बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के, बिना किसी प्रायर इन्वेस्टिगेशन के ताबड़तोड़ तरीके से यहाँ पे जल्दबाजी में ये सारे एक्शंस लिए हैं और इन साइंटिस्ट को अरेस्ट किया है। साथ ही साथ सीबीआई की रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि जो एविडेंस है, एक भी एविडेंस ऐसा रिकवर नहीं हुआ है जो बताया गया है, और इसके अलावा पैसों का जो लेन देन बताया गया है कि ये जो साइंटिस्ट हैं इनको पैसों का पैसे मिले, इसके भी कोई सबूत यहाँ पे नहीं है।
आईबी के ऊपर भी यहाँ पे सीबीआई ने ये एक सवाल खड़ा किया। इंटेलिजेंस ब्यूरो के लिए सीबीआई ने कहा कि अनप्रोफेशनल तरीके से आईबी के कुछ ऑफिसर्स ने इसमें पूरे केस में अपना इन्वॉल्वमेंट दिखाया है, वो अचानक से इस केस में आए हैं, एंटर हुए हैं और इसके बाद में इन्होंने साइंटिस्ट से पूछताछ की, कार्रवाई की है। साथ ही साथ में आईपीएस रमन श्रीवास्तव का भी जो नाम है वो जबरन एड ऑन इस केस के अंदर किया गया, इन्वॉल्व उनको किया गया। कोर्ट ने जब ये पूरी रिपोर्ट देखी सीबीआई की, इसके बाद में कोर्ट ने इस रिपोर्ट को एक्सेप्ट किया और सारे के सारे जो लोग थे, जितने भी लोग थे, इंक्लूडिंग दोनों साइंटिस्ट शशि कुमारन और nambi narayanan, दोनों को ही और इन सभी लोगों को 2 मई 1996 को, सेकेंड मई 1996 को बरी कर दिया जाता है, एक्विट कर दिया जाता है। अब यहाँ पे इस कॉन्स्पिरेसी के चलते आप ये देखिए कि nambi narayanan जैसे साइंटिस्ट को करीबन 50 दिनों तक जेल में रहना पड़ा था, उन्हें टॉर्चर किया गया था, ये सब चीज़ें उनके साथ में हो चुकी थी। लेकिन अब ये कहानी अभी तक यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई थी। इसी साल 1996 में केरला के अंदर सरकार चेंज होती है, सीपीएम की गवर्नमेंट आई और सीपीएम की गवर्नमेंट ने एक बार फिर से री इन्वेस्टिगेशन करने के लिए इस केस के अंदर ऑर्डर दे दिए। यहाँ पे री इन्वेस्टिगेशन करने का जब ऑर्डर दिया जाता है इस केस के अंदर एक बार फिर से, अब ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड था ये पूरा जो स्टेप था सरकार का, या इसके पीछे कुछ दोबारा से कॉन्स्पिरेसी थी या सीआईए का फिर से कुछ ना कुछ इसमें इन्वॉल्वमेंट था, ये कहा नहीं जा सकता। लेकिन जब री इन्वेस्टिगेशन करने के लिए ऑर्डर दिए गए तो अब यहाँ पे इस बार nambi narayanan सामने आके खड़े हो गए। nambi narayanan ने बाकी लोगों के साथ में केरला हाईकोर्ट के अंदर अपील कर दी इस ऑर्डर के खिलाफ, इसको चैलेंज कर दिया। यहाँ पे उनकी अपील जो थी उसको खारिज कर दिया जाता है केरला हाईकोर्ट के द्वारा। लेकिन इसके बाद उन्होंने Supreme Court का, सर्वोच्च न्यायालय का दरवाज़ा खटखटाया और 1998 में सर्वोच्च न्यायालय, न्यायालय ने यहाँ पे केरला सरकार की जो री इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर था, जो उन्होंने ऑर्डर दिया था, उसको खारिज कर दिया, डिसमिस कर दिया। एक फर्जी केस के चलते आप ये देखिए कि एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट ISRO के, जो भारत की क्रायोजेनिक इंजन टेक्नोलॉजी के ऊपर काम कर रहे थे, उन्हें किस तरह से फंसाया गया। और अमेरिका जो चाहता था, जो उसकी सीआईए चाहती थी अमेरिका की, कि यहाँ पे भारत का जो स्पेस प्रोग्राम है, जो एक तरह से चाँद पे पहुँचने का जो हमारा सफ़र है, जो हम शुरू कर सकते थे 15 साल पहले ही, उसको वो रोकना चाहते थे और उन्होंने रोक लिया। अमेरिका उसमें कामयाब हो गया। nambi narayanan का वो प्रोजेक्ट जो था वो पूरा डिले हो गया, वो उसमें फंसाए जा चुके थे। इसके बाद nambi narayanan ने क्या किया कि ये रुके नहीं, इन्होंने अपना ह्यूमन राइट्स कमीशन, ये एनएचआरसी गए, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन गए, अपने ह्यूमन राइट्स का जो इनका वॉयलेशन हुआ था उसके लिए केरला पुलिस के ऑफिसर्स के ऊपर इन्होंने कंपनसेशन की उनसे मांग की। करीबन 1 करोड़ रुपए का कंपनसेशन इन्होंने मांगा था। लेकिन इसके बाद आप ये देखिए कि साल निकलते जाते हैं, nambi narayanan के लिए कोई कंपनसेशन नहीं आता है। साल निकलते गए, 2001 आया और 2001 में एनएचआरसी ने 10 लाख रुपए का इंटरिम, एक इंटरिम रिलीफ के तौर पर 10 लाख रुपए का जो कंपनसेशन था वो देने का ऑर्डर दिया केरला सरकार को। लेकिन यहाँ पे भी आप देखिए कि इसके बाद 5 साल निकल जाते हैं। 2006 आया, 2006 में केरला सरकार ने हाई कोर्ट में अपील कर दी ऑर्डर, इस ऑर्डर के खिलाफ उन्होंने यहाँ पे अपील की। इसके बाद में फिर से और 6 साल निकल जाते हैं, 2012 आ गया।
ये जो कंपनसेशन था वो भी उन्हें अभी तक नहीं मिल पाया था Nambi Narayanan को। 2012 आ जाता है और ये मामला चलता रहा लगातार। हाई कोर्ट ने इसके बाद में Nambi Narayanan को 10 लाख रुपए देने का जो एनएचआरसी का जो ऑर्डर था, उस कंपनसेशन ऑर्डर को बरकरार रखने के लिए यहाँ पे आदेश दे दिया। ये 2012 था, करीबन इन 13 सालों तक एक साइंटिस्ट जिसके साथ में अत्याचार हुआ, जिसके ऊपर इनजस्टिस हुआ, जिसके साथ उसे कंपनसेशन मिलने तक में 13 साल यहाँ पे लग चुके थे। लेकिन इसके बाद भी अभी उनको पूरी तरह से इंसाफ नहीं मिला था। उनके साथ में जो टॉर्चर किया गया था, जो आईपीएस सीबी मैथ्यू की जो पूरी टीम थी, उन्होंने जो थर्ड डिग्री दी थी, जो इंटेरोगेशन किया था, वो Nambi Narayanan ने इसके ऊपर और स्टेप लेना, इसके ऊपर एक्शन लेना शुरू किया। करीबन दो साल बाद 2015 में Nambi Narayanan जाते हैं सुप्रीम कोर्ट एक बार फिर से, और सुप्रीम कोर्ट में जाके उन्होंने ये अपनी अपील की कि क्रिमिनल और जो डिसिप्लिनरी एक्टिविटीज़, जो एक्शन है, वो इन ऑफिसर्स के ऊपर केरला पुलिस के लिया जाना चाहिए, जो सीबी मैथ्यू की टीम थी आईपीएस की, क्योंकि इन लोगों ने जिस तरह से इनके ऊपर चीज़ें की थी वो एक तरह से उनको बहुत ज़्यादा उससे मेंटल ट्रॉमा भी हुआ था। इसके बाद 2018 में तीन साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक जस्टिस की, एक फॉर्मर जज थे जस्टिस डी के जैन, उनकी एक कमेटी बनाई। ये मामला यहाँ से चलता रहा, 2021 आ गया और 2021 अप्रैल में हुआ है ये कि जब सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली सीबीआई को ये कहा है कि आप केरला पुलिस के और आईबी के जो ऑफिसर्स थे, जो 18 ऑफिसर, 18 ऑफिसर ऐसे थे जो इस पूरे केस में शामिल थे, जिन्होंने पूरा एक तरह से कहा जाए कि कॉन्स्पिरेसी रची है और किसके कहने पर रची है ये, उसके बाद इसको प्रॉपर इन्वेस्टिगेट किया जाना चाहिए। क्योंकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था सीबीआई को आदेश देते हुए कि आप इसको री इन्वेस्टिगेट अच्छे से करिए, दोबारा इसकी जांच करिए, क्योंकि जैन कमेटी की भी जो रिपोर्ट आई थी, जो जस्टिस डी के जैन थे, सुप्रीम कोर्ट ने जो कमेटी बनाई थी, उनकी रिपोर्ट में भी जैन कमेटी ने ये कहा था कि ये सीरियस केस है और इसमें इंटेंस इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, क्योंकि उसकी ज़रूरत है यहाँ पे बहुत ज़्यादा। और इसी के बाद में फिर सीबीआई ने केरला पुलिस के जो ऑफिसर्स थे उनके खिलाफ में यहाँ पे मामला दर्ज किया। सर Nambi Narayanan ने एक किताब लिखी थी अपनी 2018 में, ready to fire how India and I survived the ISRO spy case. इस किताब में उन्होंने पूरी तरह से ये बताया है कि जब ये पूरी इन्वेस्टिगेशन आईबी के हाथों में पहुंची, इसके बाद कैसे आईबी के कुछ ऑफिसर्स सीआईए के साथ में मिलकर काम कर रहे थे यहाँ पे, और इनका सीआईए का जो टारगेट था वो ISRO था। ISRO का जो ये जो रॉकेट टेक्नोलॉजी के ऊपर भारत काम कर रहा था, क्रायोजेनिक इंजन की, इसके ऊपर यहाँ पे तेज़ी से जब भारत काम कर रहा था, इसे रोकने के लिए यहाँ पे ISRO को टारगेट किया गया और ISRO में टारगेट करने के लिए उन्हें मोहरा बनाया गया Nambi Narayanan को। इसके बाद एक पूरी कॉन्स्पिरेसी रची जाती है, एक फेक कहानी, फर्जी कहानी, और इसी के साथ में इस प्रोजेक्ट को जो डिले करना चाहता था अमेरिका, वो इसको डिले कर देता है। ये सब कुछ उन्होंने बताया हुआ है। इस पूरे केस में आप ये देखिए कि Nambi Narayanan को फंसाने के ये जो पूरा केस था, इसमें आप ये देखिए कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में जिस क्रायोजेनिक इंजन के ऊपर भारत काम कर रहा था, हम 15 साल पहले कम से कम चांद पे पहुंचने का जो हमारा सफ़र था उसको शुरू कर सकते थे। लेकिन इस केस में एक जो सबसे बड़ी चीज़ जो हुई है इस साइंटिस्ट के साथ में, Nambi Narayanan के साथ में, वो ये हुई है कि ये उस इस केस में उनकी काबिलियत, उनका समय, उनकी रेपुटेशन, डिग्निटी, नाम, सिर्फ ये सब ख़राब नहीं हुआ, बल्कि एक देशभक्त साइंटिस्ट के ऊपर, एक देशभक्त के ऊपर गद्दार होने का टैग भी लगा दिया गया था। Nambi Narayanan से आपको और हमें ये सीखना चाहिए कि अपने लिए स्टैंड कैसे लिया जाए, अपने लिए खड़े कैसे रहा जाए, अपनी लड़ाई लड़ी कैसे जाए। आप ये देखिए इस केस के अंदर के शुरुआत में उनके ऊपर एक फेक केस लगा दिया गया, एक कॉन्स्पिरेसी के तहत उन्हें फंसाया गया, 50 दिन तक वो जेल में रहे, टॉर्चर हुआ उनके साथ। लेकिन इसके बाद भी जब वो बरी किए गए तो उन्होंने खुद के लिए स्टैंड लिया। बरी होने के बाद उन्होंने अपने ह्यूमन राइट्स के लिए लड़ाई की, एनएचआरसी गए, एनएचआरसी में जाके कंपनसेशन की मांग की। उस कंपनसेशन को आने में सालों लग गए, करीबन 13 साल के बाद उनको ये इंसाफ, जो आधा इंसाफ एक तरह से कहा जाएगा, वो मिला। इसके बाद भी उन्हें जब कंपनसेशन जो मिला है, फिर से उन्होंने उन्होंने अपने लिए फाइट करना जारी रखा। जो उनके साथ में मानसिक प्रताड़ना, उन्हें जो टॉर्चर किया गया था, जो थर्ड डिग्री दिया गया था, जो पुलिस ऑफिसर्स के खिलाफ उनको एक्शन लेना था, उसके लिए वो Supreme Court जाते हैं, एक बार फिर से लड़ाई लड़ते हैं, फिर उस केस को आगे बढ़ने में मामला लगातार सालों तक चलता है। लेकिन वो इन सारे सालों में वो लगातार अपना जो पेशेंस लेवल था, जो सब्र था, वो बनाए रखे और उसके साथ में वो अपने लिए लड़ते रहे, खड़े रहे। तो खुद के लिए खड़े होकर आपको किस तरह से लड़ाई करनी है, ये हमें Nambi Narayanan से सीखना चाहिए। ये आपको आपके एग्ज़ाम में UPSC सीएसई में भी आपको बहुत ज़्यादा ये चीज़, एक ये स्किल है पेशेंस लेवल की, खुद के लिए लड़ने की, ये आपको सिखाती है इस केस से कि आपको UPSC में भी यहाँ पे आप एग्ज़ाम देंगे, आपका कभी प्री नहीं निकलता, उसके बाद में आपका प्री निकल जाता है, आपका मेंस में नहीं हो पाता, मेंस और प्री हो जाते हैं, आपका Interview में आपके कुछ मार्क्स से रह जाते हैं, लेकिन आपको लगातार लड़ते रहना है, लगातार अपनी फाइट जो है अपने लिए उस पेशेंस लेवल को बरकरार रखते हुए उसे जारी रखना है, क्योंकि एट the end अगर आप अपने लिए लड़ते रहेंगे तो एक ना एक दिन आपको मंजिल मिलनी ही है। ये निश्चित है कि आपको एक समय पर जाके आप उस मुकाम को प्राप्त कर लेंगे, हासिल कर लेंगे, जिसके लिए आप अगर लगातार लड़ाई लड़ रहे हैं। तो ये चीज़ आपको यहाँ से इस केस से सीखनी चाहिए। और ये पूरा केस था ISRO स्पाइंग केस, जिसमें हमने आपको बताया किस तरह से ये पूरी कॉन्स्पिरेसी रची गई थी और बताया जाता है कि ये पूरा केस जो है ये एक तरह से पहली बार ऐसा हुआ था ISRO की हिस्ट्री में भी और इंडिया की हिस्ट्री में भी कि स्पेस से रिलेटेड जो आ, इस तरह के केस क्योंकि बहुत ही कम सामने आते हैं, तो ये इस तरह का पहला केस है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे UPSC सीएसई की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको P2I batch का और बहुत सारे और भी बैचेस के studyiq के लिंक मिल जाता है। आपको जाना है और वहाँ पे वीजे लाइव कोड लगाना है। आप जब इस कोड को लगाएंगे तो यहाँ आपको बहुत बड़ा डिस्काउंट मिलेगा। जो सत्तर हज़ार का कोर्स है वो आपको twenty nine thousand nine hundred ninety nine मिल जाता है और आप अपनी यहाँ पे तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाएंगे। तो जल्दी से जल्दी आप इस कोड को भी यहाँ पे परचेज़ की, इस कोर्स को परचेज़ कीजिएगा, इस कोड को लगाइएगा। और साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस प्लेलिस्ट का भी लिंक मिल जाएगा। जितने हमारे एपिसोड्स हैं इस तरह के, हम आपके लिए बहुत सारे ऐसे एपिसोड्स लेकर आते रहते हैं रहते हैं भारत की सेंसिटिव स्टोरीज़ के ऊपर, कॉन्स्पिरेसी स्टोरीज़ के ऊपर, आपके आर एन डब्ल्यू के इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के ऑपरेशंस के ऊपर। तो ये सब आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अपने एपिसोड्स भी, अपने टॉपिक्स भी आप हमें बता सकते हैं, हम भी आपके लिए और टॉपिक्स ऐसे लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।